So hi guys, welcome back to another video. तो गाइस आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप क्विक Freehand Drawing बना सकते हो, मतलब फटाफट से कोई पोर्ट्रेट कैसे आप बना सकते हो यूजिंग फ्री हैंड मेथड। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले आ, जो आपका वर्क स्टार्ट होता है वो होता है रेफरेंस को चूज़ करना कि किस तरीके का रेफरेंस आपको चूज़ करना है। तो यहाँ पर आप उस तरीके का रेफरेंस लो जिसमें लाइट्स ना एक एक पर्टिकुलर एंगल से आए। इन शॉर्ट ऐसा बोला जाए कि उसमें लाइट की डायरेक्शंस क्लियर हो ताकि आपको वैल्यू समझने में आसानी हो एंड उसमें क्लियर हो कि कहाँ पे शेडोज़ एंड कहाँ पे हाईलाइट हमें ऐड करनी है। तो ये जो रेफरेंस मैंने लिया उसमें आप क्लियर देख सकते हो। इस तरीके के रेफरेंसेस आपको चूज़ करने हैं ताकि आप अच्छे तरीके से वैल्यूज़ की स्टडी कर सको, अच्छे तरीके से आप स्ट्रक्चर की स्टडी कर सकते हो। तो यहाँ पे जो मैंने पिक्चर ली है, आप यहाँ पे देखोगे, एक तो आप लाइट देखो बहुत ही प्रॉपर एक एंगल से आ रहा है, हार्ड लाइट आ रही है, तो जो एरिया आप शेडो में है तो वो क्लियर शेडो में दिख रहा है। तो इस तरीके का रेफरेंस आपको ले लेनी है। एंड इसके बाद यहाँ पे आप देखो कंप्लीट फेस नहीं है, यहाँ पे दो आई, नोज़ एंड लिप्स है एंड पूरा फोकस मैं इतने पे ही रखूँगा, बाकी पोर्शंस को अभी मैं नहीं बनाऊँगा क्योंकि यहाँ पे इस पर्टिकुलर पोर्ट्रेट में मेरा फोकस ये है कि मैं आई, नोज़ एंड लिप्स को अच्छे तरीके से बना सकूँ एंड लाइट्स की स्टडी प्रॉपर कर सकूँ। ओके, तो यहाँ पे आप देखोगे जो आउटलाइन मैं बना रहा हूँ वहाँ पे मैं वैल्यूज़ ऐड करता जा रहा हूँ। मतलब आप देखोगे तो एक क्लियर लाइन हर जगह पे नहीं बना रहा हूँ जैसे बहुत लोग करते हैं। तो इस तरीके के टेक्निक आप यूज़ कर सकते हो, बहुत हेल्प करता है आपको स्ट्रक्चर को बहुत ईजिली ब्रेक डाउन करके पेपर के ऊपर उतारने में। ठीक है, यहाँ पे हम देखो कि लाइट्स को प्रॉपर मैं स्टार्टिंग से ही जब मैं आउटलाइन बना रहा हूँ तो वहीं से मैं लाइट्स को ध्यान में रख के उसके जो शेडोज़ क्रिएट हो रहे हैं उसको मैं बनाता जा रहा हूँ। तो इस तरीके से लाइट के थ्रू, मतलब लाइट एंड शेडोज़ के थ्रू मैं यहाँ पे पूरा आउटलाइन बना लूँगा। आउटलाइन एंड फर्स्ट लेयर आप जो भी बोल सकते हो, क्योंकि मैंने साथ में वैल्यूज़ भी ऐड करता गया हूँ मैं। जहाँ पे डार्क वैल्यूज़ है वहाँ पे थोड़ा सा मैंने डार्क रखा है, जहाँ पे मिड टोन है वहाँ पे मैंने थोड़ा सा लाइट रखा है एंड जो लाइट एरिया जहाँ पे लाइट प्रॉपर पड़ रहा है वहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं बनाया, उसको मैंने खाली रखा है। तो इस तरीके से धीरे धीरे वैल्यूज़ हमारी क्रिएट हो रही हैं एंड धीरे धीरे करके ना हम फीचर को भी ऐड करते जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा जो है वो आउटलाइन बन जाएगा। तो यहाँ पर पहले मैंने एक सरफेस तैयार किया, वहाँ पे मैंने शेडोज़ क्रिएट करे एंड उसके थ्रू लाइट एंड शेडोज़ के थ्रू मैंने अपना स्ट्रक्चर क्रिएट किया। यहाँ स्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ लाइंस ड्रॉ नहीं करी मैंने। तो ये बहुत हेल्प करता है, ये टेक्निक ना बहुत आपको हेल्प करता है। जब आप इसको ट्राई करोगे आपको ये एक्सपीरियंस होगा कि ये टेक्निक आपको बहुत हेल्प करता है वैल्यूज़ को समझने में, स्ट्रक्चर को बनाने में। हाँ, ऐसा नहीं है कि आप बनाओगे तो एकदम एक्यूरेट बन जाएगा एक बार में, ऐसा नहीं होता है। धीरे धीरे चीज़ें बिल्ड होती हैं। तो यहाँ पे हम धीरे धीरे चीज़ों को बिल्ड कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप समझ लो कि आउटलाइन एंड फर्स्ट लेयर हमारा साथ में ही हो गया था एंड उसके बाद हल्की सी ब्लेंडिंग करेंगे ताकि चीज़ें और मिक्सअप हो जाए एंड नेक्स्ट लेयर और अच्छे तरीके से हमारा जो है बनकर निकले। तो यहाँ पे मैंने बर्ड्स लिया था ब्लेंड करने के लिए, क्योंकि देखो ये प्रैक्टिस कर रहा हूँ, कोई फिनिश वर्क नहीं है जहाँ पे मुझे बहुत ही अच्छी ब्लेंडिंग एंड बहुत अच्छा आउटकम चाहिए। मैं यहाँ पे सिर्फ स्टडी कर रहा हूँ ताकि जिस तरीके की जिस चीज़ की मैं स्टडी कर रहा हूँ, स्ट्रक्चर की एंड वैल्यूज़ की, वो हमारा फुलफिल होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने पहले मिक्स किया एंड उसके बाद हाईलाइट ऐड कर दी ताकि जो जो लाइट में एरिया, जो जो लाइट में है, जो एरिया लाइट में है वो क्लियर यहाँ पे दिखाई दे। एंड उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, और पिक्चर में कॉन्ट्रास्ट लेकर आएंगे। और कॉन्ट्रास्ट कैसे होगा, चूँकि मैंने जो हाईलाइटेड एरिया है उसको तो ठीक कर दिया, अब शेडोज़ को और ज़्यादा डार्क करेंगे, ऑटोमेटिक हमारी ड्राइंग में कॉन्ट्रास्ट ऐड हो जाएगा। तो सेम मैं फोर बी ले रहा हूँ, स्टार्टिंग से मैंने फोर बी ही यूज़ किया है स्ट्रक्चर बनाने में भी, फर्स्ट लेयर में भी मैंने फोर बी ही लिया था, यहाँ पे भी मैं फोर बी से ही धीरे धीरे उसी चीज़ को जो मैंने बनाया था उसको धीरे धीरे और मैं डार्क कर रहा हूँ। ठीक है, जो मिड टोन वाला एरिया है जहाँ पे हल्की फुल्की लाइट आ रही है, थोड़ा बहुत टेक्सचर देना है, तो आप वहाँ पे एच बी या टू एच यूज़ कर सकते हो थोड़ा सा लाइट को बैलेंस करने के लिए। ओके, तो इस तरीके से मैंने बनाया। अब यहाँ पे इम्पॉर्टेंट पार्ट क्या है, देखो आ, यहाँ तक अब मैंने जो बनाया है, आप देखो कि लाइट एंड शेडोज़ के पर्सपेक्टिव से तो बहुत ही अच्छा बना है, क्योंकि जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है उसमें प्रॉपर लाइट्स क्लियर दिख रहे हैं कि कहाँ से आ रहा है, किस एंगल में आ रहा है, कितनी इंटेंसिटी के साथ आ रहा है, वो चीज़ें यहाँ पे क्लियर है। बट वहीं पे आप देखोगे फेस का एंगल एक्यूरेसी देखोगे तो उतनी ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा मिस्टेक हो रखा है, तो वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ। देखो ये वाला एरिया जो है इसकी एंगल इस तरीके की आ रही है, ठीक है, जो मैंने पेपर में बनाया, बट जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है उसका एंगल थोड़ा सा सीधा हो गया, ठीक है। तो जब आप बनाते हो और आपको थोड़ा सा ऑड लगता है पिक्चर कि जो भी आपने ड्रॉ किया है वो रेफरेंस से उतना ज़्यादा मैच नहीं कर रहा है, कहीं ना कहीं मिस्टेक्स है, तो मिस्टेक्स को नोट डाउन करो, ये कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। तो ये मिस्टेक मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया कि जो एंगल मुझे रखना चाहिए था वो थोड़ा कम है, थोड़ा ज़्यादा रखना है। तो इससे ये पता चलता है कि जो ऊपर वाला पोर्शन है वो राइट साइड के साइड थोड़ा सा और आएगा और नीचे वाला पोर्शन थोड़ा सा अंदर के साइड आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे करेक्शन कर दिया जो कि विजिबल था। इसी तरीके से और भी डिटेल में जाता जाऊँगा तो धीरे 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 जो भी रेफरेंस दिख रहा है ना, बहुत ही क्लोज हमारा आउटकम आ जाएगा। बट इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, बेसिक नॉलेज। यहाँ पर बिना कैलकुलेशन के अगर मैं आई नोज़ लिप्स को सही जगह पे प्लेस कर पाया हूँ तो ये मेरा एक तो एक्सपीरियंस है रेगुलर प्रैक्टिस की वजह से, बट प्रैक्टिस भी जब आप तभी कर पाओगे सही तरीके से जब आपको बेसिक की अच्छी क्लियर नॉलेज है।
बेसिक्स बेसिक्स पे ध्यान दो, वो चीज़ें क्लियर करो, बेसिक स्टडीज़ बहुत सारी चीज़ें हैं, आप उसको क्लियर करो। एंड उसके बाद आप देखोगे ना, जब आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे, उसको आप थोड़ा बहुत प्रैक्टिस कर लोगे, और मैं बता रहा हूँ महीने के अंदर, एक दो महीने के अंदर आप में एक ड्रास्टिक चेंज आएगा। आप जिस तरीके से पहले बना रहे थे और अभी बना रहे हो, बहुत ज़्यादा डिफरेंस आएगी। तो अगर आपको बेसिक्स को डेप्थ में सीखना है तो आपको पता है कि मैं क्लासेस भी लेता हूँ, तो वहाँ जाके आप मेरे क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। ट्रस्ट मी, आपको बता रहा हूँ कि अगर आप ज्वाइन करोगे आपको बहुत कुछ ऐसी चीज़ें सीखने को मिलेंगी जो आपको ऐसे आप नॉर्मली सर्च करोगे तो वो देखने को नहीं मिलता। तो बस गाइस, आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।